congress की महासचिव प्रियंका गांधी ने आर्थिक मंदी के जरिए केंद्र सरकार पर हमलावर रुख अख्तियार कर लिया है। प्रियंका गांधी ने सिलसिलेवार ट्वीट कर मोदी सरकार पर निशाना साधा है। तो प्रियंका ने ट्वीट के जरिए बीजेपी सरकार पर निशाना साधा है। सच्चाई स्वीकार न करने का आरोप इस ट्वीट के जरिए लगाया गया है। तो ये आपको वो ट्वीट हम दिखा रहे हैं जो प्रियंका गांधी की तरफ से किया गया है। तो सच्चाई स्वीकार न करने का आरोप प्रियंका गांधी ने लगाया। उन्होंने ट्वीट में कहा है कि चकाचौंध दिखाकर रोज पांच ट्रिलियन पांच ट्रिलियन बोलते रहने या मीडिया की हेडलाइन मैनेज करने से आर्थिक सुधार नहीं होता है। विदेशों में प्रायोजित इवेंट करने से निवेशक नहीं आते हैं, निवेशकों का भरोसा डगमगा चुका है। तो आर्थिक निवेश की जमीन दरक गई है। और एक और ट्वीट कर उन्होंने कहा कि मगर बीजेपी सरकार इस सच्चाई को स्वीकार नहीं कर रही है। तो आर्थिक महाशक्ति बनने की दिशा में ये मंदी स्पीड ब्रेकर है और इसको सुधारे बिना सब रंग रोगन बेकार है। बता दें कि ये कोई पहला मौका नहीं है जो प्रियंका गांधी ने केंद्र सरकार पर सुस्त अर्थव्यवस्था और बेरोजगारी को लेकर हमला बोला हो। इससे पहले केंद्रीय मंत्री संतोष गंगवार के बेरोजगार युवाओं को लेकर दिए गए बयान पर भी प्रियंका गांधी ने अपनी कड़ी प्रतिक्रिया दी थी और अब इन दो ट्वीट के जरिए मोदी सरकार पर हमलावर रुख अख्तियार कर चुकी हैं प्रियंका गांधी। उन्होंने कहा है कि जिस तरह से ट्रिलियन ट्रिलियन की बात की जाती है, मीडिया के हेडलाइन मैनेज करने से आर्थिक सुधार नहीं होगा, बल्कि लिए इसके लिए एक सार्थक कदम उठाने की जरूरत है।